सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Exam Manthan 24x7 को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं पंजाब वाले क्षेत्र पर। पंजाब वाले क्षेत्र मतलब जो हमारा सिंध प्रांत था, भारत का पंजाब प्लस अब जो वर्तमान में पाकिस्तान है उसका पंजाब। देखिए, जिस समय की हम बात करने वाले हैं उस समय पर ये वाली रेखा नहीं थी, ठीक है, ये वाली रेखा नहीं थी। तो ये वाला पूरा क्षेत्र था पंजाब प्रांत या फिर हम कह सकते हैं सिंध प्रांत, ठीक है ना, कौन सा, सिंध वाला प्रांत, ठीक, ये वाला हिस्सा, ठीक। आज हम इस पर बात करने वाले हैं। देखिए, पहले पंजाब पर सिख गुरुओं का अधिकार था, ठीक है ना, जैसे गुरु गोविंद, गुरु अंगद, अमरदास, रामदास, गुरु अर्जुन देव, ठीक है ना, तेग बहादुर, हर राय, हर किशन, ये सभी गुरुओं का अधिकार था। एक प्रकार से उस समय पर चल रहा था गुरुओं का अधिकार का मतलब है पूजा पाठ, इस तरीके के शासन चल रहे थे। लेकिन जिस समय की अब हम बात करने वाले हैं पंजाब की, यानी रणजीत सिंह के समय की हम बात करने वाले हैं, अब इस समय पर शक्तियां राजा के रूप में उभरी, पहले गुरुओं के रूप में थी, लेकिन अब जो वर्तमान में हम बात करने वाले हैं, जिसकी हम फिलहाल बात करेंगे, अब जो शक्तियां उभरी, जैसे कि रणजीत सिंह एक शासक के रूप में उभरे। कैसे एक शासक के रूप में उभरे? तो आज हम पंजाब वाले क्षेत्र के किस पर बात करेंगे, रणजीत सिंह पर बात करेंगे, क्योंकि पंजाब वाले क्षेत्र पर हम पहले बात कर चुके हैं किसके ऊपर, सिख गुरु या सिख धर्म के ऊपर, ठीक है ना। अब उसके बाद का ये पोर्शन है जिसका नाम है रणजीत सिंह या फिर पंजाब प्रांत या कह सकते हैं सिंध क्षेत्र, ठीक है। इस पर हम बात करने वाले हैं आज की क्लास में। देखिए, मैंने आपको अभी बताया था कि पहले गुरुओं का अधिकार था, एक प्रकार से पूजा पाठ वाला साम्राज्य चल रहा था। फिर आते हैं रणजीत सिंह। रणजीत सिंह के समय से एक शासक वाला, एक लड़ाकू, ठीक है ना, एक योद्धा वाला साम्राज्य शुरू होता है, ठीक। तो सबसे पहले हम जानते हैं किसके बारे में, रणजीत सिंह के बारे में। देखिए, अंतिम सिख गुरु रहे गुरु गोविंद सिंह। कौन? गुरु गोविंद सिंह, जिनका जन्म सोलह सौ छियासठ ईस्वी में कहां पर हुआ, पटना में हुआ, ठीक है। इन्होंने ही अंतिम गुरु बनाया, अंतिम गुरु गुरु ग्रंथ साहिब एक पुस्तक को बना दिया ताकि सिख धर्म में अब युद्ध होने बंद हो जाए। इसीलिए गुरु तो बन गए गुरु ग्रंथ साहिब, लेकिन शासक बनना बाकी रह गया। शासक कौन बने? तो शासक बने रणजीत सिंह, ठीक। रणजीत सिंह एक शासक के रूप में उभरे। तो अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह के बाद सिख धर्म जो है वो कितने भागों में बट गया? बारह शाखाओं में बट गया, बारह मिसल में बट गया, बारह शाखाओं में बट गया, जिनमें से एक मिसल या फिर एक शाखा थी चुकर, सुकर चकिया मिसल, सुकर चकिया मिसल। इस सुकर चकिया मिसल के सबसे महत्वपूर्ण आदमी जो थे वो थे महासिंह। कौन थे? महासिंह। महासिंह के ही पुत्र थे रणजीत सिंह, जिनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, ठीक है। दोबारा से रिपीट करता हूं, सुनिएगा।
अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह थे, जैसा कि हम सिख धर्म में बात कर चुके हैं। उसके बाद सिख धर्म बारह शाखाओं में बटा, ठीक है ना। बारह शाखाओं में से एक थी सुकर चकिया मिसल या फिर सुकर चकिया शाखा, जिसके सबसे प्रमुख व्यक्ति थे महासिंह, ठीक है। महासिंह के पुत्र रहे रणजीत सिंह, जिस पर हम बात करने वाले हैं, ठीक है ना, रणजीत सिंह जिन पर हम बात करने वाले हैं, ठीक है। आइए रणजीत सिंह के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। देखिए रणजीत सिंह के समय पर सत्रह सौ अट्ठानवे में अफगानिस्तान का एक शासक जमान सिंह, जमान शाह, जमान शाह ने भारत पर, भारत की ओर चढ़ाई की, लेकिन उसकी तोपें खो गई सतलज और इस सिंधु नदी वाले क्षेत्र में। ये इस वाले क्षेत्र में उसकी हद पर तोपें खो जाती हैं, ये वाला क्षेत्र जो है तोपें खो जाती है। और यहाँ पर शासन था किसका? रणजीत सिंह का, ठीक है ना। रणजीत सिंह का शासन था और यहाँ पर उसकी तोपें खो जाती हैं, तो रणजीत सिंह उसकी सहायता करते हैं, तोपें ढूंढवाते हैं उसकी और उसकी तोपें मिल जाती हैं। जमान शाह खुश होता है और जमान शाह सहायता करता है किसकी? रणजीत सिंह की। जमान शाह रणजीत सिंह की सहायता करता है, उसी के सहायता से रणजीत सिंह सत्रह सौ निन्यानवे में जीतते हैं किसको? लाहौर को, और अठारह सौ पांच में जीतते हैं किसको? अमृतसर को, ठीक है, अमृतसर को। तो आपको याद रखना है कि जमान शाह जो कि अहमद शाह अब्दाली, जिसे दुर्रे दुर्रानी कहा जाता है, अहमद शाह मुगल, उत्तर मुगल शासक राजा था, उसके समय पर भारत पर आक्रमण किया था। अहमद शाह अब्दाली जिसे दुर्रे दुर्रानी कहा जाता था, उसका पुत्र था कौन? जमान शाह। जमान शाह ने भारत की ओर आक्रमण किया, लेकिन उसकी जो तोपें थी वो नदियों में गिर गईं और जहां पर गिरी वहां पर किसका शासन था? रणजीत सिंह का शासन था। तो रणजीत सिंह ने उसे ढूंढवाने की कोशिश की, उसे मिलवाया। जब वो तोपें मिल गई तो जमान शाह खुश हुआ। जमान शाह ने सहायता की किसकी? रणजीत सिंह की, और उसी की सहायता से सत्रह सौ निन्यानवे में रणजीत सिंह जीते लाहौर को और अठारह सौ पांच में जीते अमृतसर को। उनके इस साम्राज्य विस्तार को देखते हुए अंग्रेजों को घबराहट होने लगी, कहीं ऐसा ना हो कि ये हमारे वाले क्षेत्र पर भी कब्जा करने लगे, जैसे कि यहाँ पर थे अंग्रेज, ठीक है ना, इस वाले क्षेत्र पर थे अंग्रेजों का शासन, तो यहाँ तक तो आ चुके थे रणजीत सिंह, लेकिन अब उन्हें डर लगने लगा किसको? अंग्रेजों को, कहीं वो हमारे शासन को ना हड़प ले, क्योंकि जो रणजीत सिंह की सेना थी वो एशिया की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी सेना थी, ठीक है ना। इसी के डर से, रणजीत सिंह के डर से एक संधि करते हैं अंग्रेज, किसके साथ? रणजीत सिंह के साथ, जिसे कहा गया अमृतसर की संधि, क्योंकि अमृतसर में यह संधि की गई इसीलिए इसे अमृतसर की संधि कहा गया। किस किस के बीच हुई? तो अंग्रेज और रणजीत सिंह के बीच हुई। पूछे अंग्रेजों की तरफ से कौन थे? तो मेटकॉफ थे, गवर्नर मेटकॉफ थे और रणजीत सिंह थे, ठीक है। इसमें क्या कहा गया? इसमें यह कहा गया कि जो हमारी सतलज नदी है, जो कि हमारी कहां से जाती है, जो कि हमारी होते हुए किससे जाती है? पंजाब वाले क्षेत्र से होकर जाती है। सतलज नदी के, सतलज नदी के पश्चिम का जो साम्राज्य होगा वो रणजीत सिंह का होगा, और ये वाला क्षेत्र जो होगा, या फिर हम कह सकते हैं उत्तर का जो साम्राज्य होगा वो रणजीत सिंह का होगा, और दक्षिण का जो साम्राज्य होगा वो किसका होगा? अंग्रेजों का अधिकार होगा। ये संधि की गई किसके साथ? राजा रणजीत सिंह के साथ, ठीक है।
फिर से रिपीट करते हैं। देखिए, अमृतसर की संधि हुई कहां पर? पंजाब के अमृतसर में अमृतसर की संधि हुई और उसमें यह फैसला लिया गया कि सतलज नदी के उत्तर वाला क्षेत्र, ठीक है ना, जो कि पहले से ही रणजीत सिंह के पास था, वहां तक आपका साम्राज्य रहेगा और उसके दक्षिण वाला एरिया जो होगा वो होगा किसका? अंग्रेजों का। ये कहा गया किसमें? अमृतसर की संधि में, ठीक है। तो आपको याद रखना अमृतसर की संधि किस किस के बीच हुई? सबसे पहला अंग्रेज और राजा रणजीत सिंह। पूछे अंग्रेजों की तरफ से कौन आया, तो मेटकॉफ अंग्रेजों की तरफ से आए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें जो जमान शाह थे, आ, अफगान युद्ध चल रहा था और जमान शाह हारने वाले थे, तो जमान शाह किसके शरण में आए? रणजीत सिंह की शरण में आए। जिस समय रणजीत सिंह की शरण में आए थे दोबारा, उस समय पर रणजीत सिंह को जमान शाह से क्या मिला? कोहिनूर हीरा मिला। क्या मिला? कोहिनूर हीरा मिला, जिसे नादिर शाह लेकर गया था, ठीक है। कोहिनूर हीरा 70 करोड़ रुपए और तख्ते ताउस लेकर गया था, अफगानिस्तान फारस का शासक था, ठीक है। उसी से मिला जमान शाह को कोहिनूर हीरा और जमान शाह से मिला राजा रणजीत सिंह को हीरा। कौन सा? कोहिनूर हीरा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें 1831 में, कब? 1831 में मिले रणजीत सिंह किससे? लॉर्ड विलियम बेंटिक से। तो पूछा जाएगा रणजीत सिंह लॉर्ड विलियम बेंटिक से कब मिले थे? तो 1831 में मिले थे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें अठारह सौ उनतालीस, तो अठारह सौ उनतालीस में मृत्यु हो जाती है किसकी? रणजीत सिंह की। और यदि बात करें उनकी राजधानी क्या थी, तो उनकी राजधानी जो फिलहाल का पाकिस्तान वाला एरिया है उसका लाहौर, ठीक है ना, इनकी राजधानी थी। तो ये आपको मुख्य रूप से याद रखने हैं रणजीत सिंह को लेकर बातें। नेक्स्ट हम बात करते हैं इनकी फौज को क्या कहा जाता था, तो इनकी फौज को, जो फौज थी उनकी फौज को कहा जाता था सेना को फौज ए खास, ठीक है ना, जो कि एशिया की दूसरी सबसे बड़ी सेना थी उस समय पर। यदि बा, बात करें इनके साम्राज्य को क्या कहा जाता था, तो इनके साम्राज्य को सरकार ए खालिसा कहा जाता था, सरकार ए खालिसा। नेक्स्ट हम बात करें अगले राजा रहे इन्हीं के पुत्र खड़क सिंह, ठीक है ना, इनके ही तीन पुत्र, चार पुत्र रहे खड़क सिंह, उसके बाद शासक बने नौनिहाल, उसके बाद शेर सिंह, उसके बाद दिलीप सिंह, ठीक है। इन्हीं के पुत्र थे राजा रणजीत सिंह के। और इनकी माँ का नाम, इन सभी की माँ का नाम था रानी जिंदा, जो कि रणजीत सिंह की पत्नी थी और इन सभी की माँ थी, ठीक है। अंतिम रहे दिलीप सिंह। दिलीप सिंह को 1843 में राजा बने। उसी समय पर 1843 में अंग्रेजों को बिल्कुल लग गया कि अब ये बिल्कुल बेकार राजा है, और दिलीप सिंह को लिया और उन्हें भेज दिया ब्रिटेन पढ़ने के लिए और उन्हें तनख्वाह देने लगे और पूरा अधिकार कर लिया सिंध वाले क्षेत्र पर, पंजाब वाले क्षेत्र पर अंग्रेजों ने, ठीक है, अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया पंजाब वाले क्षेत्र पर।
तो ये थी आज की वीडियो जिसके अंतर्गत हमने पढ़ा किस पर, पंजाब और अमृतसर पर। हम पंजाब, अमृतसर और राजा, राजा रणजीत सिंह के ऊपर बात की, ठीक है। आइए हम थोड़ा देख लेते हैं आंग्ल सिख युद्ध। दो हमें आंग्ल सिख युद्ध देखने को मिलते हैं, उन पर और बात कर लेते हैं। दो तीन मिनट का है वो, उनसे संबंधित आपको किन किन बातों पर याद रखना, बस इसी बात पर बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इस वीडियो को रोकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं हमने अभी क्या पढ़ा, उसके बाद हम आंग्ल सिख युद्ध पर बात, बात करते हैं, ठीक है। देखिए मैंने अभी आपको बताया अंतिम सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह के बाद सिख धर्म बारह शाखाओं में बट गया। इन बारह शाखाओं में से एक शाखा थी सुकरचकिया शाखा। इस सुकरचकिया शाखा के महत्वपूर्ण आदमी थे महासिंह और महासिंह के पुत्र थे रणजीत सिंह, ठीक है। रणजीत सिंह पर बात करें तो सत्रह सौ अट्ठानवे में अफगानिस्तान का शासक जमान शाह आया आक्रमण करने, लेकिन उसकी तोहफे गिर गई पानी में। उन्हें ढूंढवाने का काम करा रणजीत सिंह ने और खुश होकर जमान शाह ने रणजीत सिंह की सहायता की और सत्रह सौ निन्यानवे में रणजीत सिंह ने लाहौर को जीता और अठारह सौ पाँच में अमृतसर को जीता। उनके इन बढ़ते साम्राज्य को देखते हुए अंग्रेजों ने एक संधि की रणजीत सिंह के साथ, जिसे कहा गया amritsar ki sandhi. क्योंकि अमृतसर में संधि हुई इसीलिए amritsar ki sandhi कहा गया। किस किस के बीच हुई तो अंग्रेज मेटकॉफ और रणजीत सिंह के बीच हुई, जिसमें कहा गया कि सतलज नदी के ऊपर वाला क्षेत्र होगा किसका, रणजीत सिंह का, और नीचे वाला क्षेत्र होगा अंग्रेजों का। ना हम आपके में दखलंदाजी करेंगे, ना ही आप हमारे में दखलंदाजी करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें जमान शाह, जब अफगान युद्ध चल रहा था जमान शाह भागकर आया किसके पास, रणजीत सिंह के पास, और कोहेनूर हीरा उसी समय पर रणजीत सिंह को जमान शाह से मिला था। नेक्स्ट हम बात करें अठारह सौ इकतीस में रणजीत सिंह मिले थे किससे, लॉर्ड विलियम बेंटिक से। अठारह सौ उनतालीस में मृत्यु हो जाती है रणजीत सिंह की और उनकी राजधानी थी लाहौर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें इनकी सेना को फौज एक खास कहा जाता था। यदि साम्राज्य की बात करें तो कहा जाता था सरकार एक खालिसा, ठीक। नेक्स्ट हम बात करें उसके बाद इनके पुत्र शासक बनते गए खड़क सिंह, नौनिहाल, शेर सिंह और लास्ट बने दिलीप सिंह। इन सभी की मां का नाम रानी जिंदा थी, जो कि रणजीत सिंह की पत्नी थी। दिलीप सिंह शासक बने। उसी के बाद अंग्रेजों ने दिलीप सिंह को लेकर भेज दिया ब्रिटेन पढ़ने के लिए और शासन कर लिया पूरे सिंध प्रांत पर, ठीक है। और दो आंग्ल सिख युद्ध लड़े गए। आइए अब उन आंग्ल सिख युद्धों पर बात करते हैं, किस प्रकार अंग्रेजों ने पंजाब को हड़पा आंग्ल सिख युद्ध के द्वारा। आइए अब बात करते हैं आंग्ल सिख युद्ध पर। आंग्ल सिख युद्ध में आपको केवल दो याद रखने हैं, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध और द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध। यदि बात करें प्रथम आंग्ल सिख युद्ध की तो ये किस किस के बीच लड़ा गया, सीधी सी बात है सिखों और अंग्रेजों के बीच लड़ा गया, इसीलिए इसे आंग्ल सिख युद्ध कहा गया। सन आपको याद रखना है, सन है 1845 से लेकर 1846 के बीच में लड़ा गया प्रथम आंग्ल सिख युद्ध। इससे संबंधित आपको जो बातें याद रखनी है वो ये हैं कि 1843 में सिंध पर कब्जा कर लिया किसने, अंग्रेजों ने। कब कर लिया, जब दिलीप सिंह शासक बने उसी समय पर कर लिया। और एक घोषणा की गई कि दिलीप सिंह की मृत्यु के बाद जो सिंध पर अधिकार होगा वो अंग्रेजों का होगा। और किस संधि के बाद ये बात की गई तो वो संधि थी लाहौर की संधि, ठीक है, लाहौर की संधि जो कि 1846 में हुई। 1846 में कब हुई? जब प्रथम आंग्ल सिख युद्ध खत्म हो गया, ठीक है। घोषणा क्या की गई? घोषणा ये की गई कि दिलीप सिंह की मृत्यु के बाद जो सिंध पर अधिकार होगा वो अंग्रेजों का होगा, यानी इस वाले क्षेत्र पर अधिकार अंग्रेजों का होगा, ठीक है। बात करें इस समय पर गवर्नर कौन था, तो इस समय पर गवर्नर था लॉर्ड हार्डिंग। लॉर्ड हार्डिंग इस समय पर गवर्नर था, ठीक है। तो आपको प्रथम आंग्ल सिख युद्ध से संबंधित जो बातें याद रखनी है वो ये है कि इसका सन 1845 से लेकर 1846, यदि बात करें 1843 में दिलीप सिंह जब शासक बना उसी समय पर सिंध पर कब्जा कर लिया अंग्रेजों ने और एक संधि की, लाहौर की संधि जो कि 1846 में की, और उसमें घोषणा की गई कि दिलीप सिंह की मृत्यु के बाद जो शासन अगले शासक होगा सिंध पर वो होंगे अंग्रेज, ठीक है। और इस समय पर बात करें गवर्नर कौन था, तो इस समय पर गवर्नर था लॉर्ड हार्डिंग। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध में आपको याद रखना समय, समय है 1848 से लेकर अठारह सौ उनचास। यदि बात करें कहां पर लड़ा गया तो गुजरात में लड़ा गया, गुजरात में लड़ा गया और तोपों का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया गया, इसीलिए इसे कहा गया तोपों की लड़ाई। यदि हम बात करें तोपों का सबसे पहले प्रयोग भारत में किसने किया तो वो था बाबर, लेकिन वो कहने को तो बाबर ही था, ठीक है, पहले भी हुआ होगा लेकिन वो छुटपुट गिना नहीं जाता है, मुख्य रूप से बाबर ने किया तोपों का सबसे पहले प्रयोग भारत में। यदि बात करें द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध तो इसमें भी बहुत ज़्यादा तोपों का प्रयोग किया गया, इसीलिए इसे कहा गया तोपों की लड़ाई। कहाँ पर लड़ा गया? गुजरात में लड़ा गया। इसमें सिख हार गए और जो अंतिम शासक था दिलीप सिंह, ये घोषणा जो की गई थी कि उनके मरने के बाद सिंध पर अधिकार किसका होगा, वो अंग्रेजों का होगा। अंग्रेजों ने इतना भी वेट नहीं किया और दिलीप सिंह और उनकी माँ रानी जिंदा जो कि रणजीत सिंह की पत्नी थी, दोनों को लिया और विदेश भेज दिया पढ़ने के लिए पेंशन के, पेंशन देकर, ठीक है। तो और अब कब्जा किसका हो गया, तो कब्जा हो गया अंग्रेजों का। उनके मरने तक का वेट नहीं किया बल्कि उन्हें भेज दिया, ठीक। तो ये थे आंग्ल सिख युद्ध। मुख्य रूप से आपको क्या क्या याद रखना है, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845 से 46 के बीच में लड़ा गया। 1843 में सिंध पर कब्जा कर लिया। इस समय गवर्नर लॉर्ड हार्डिंग थे। घोषणा की गई कि दिलीप सिंह के बाद सिंध पर अधिकार अंग्रेजों का होगा। संधि की गई लाहौर की संधि 1846 में। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 1848 से लेकर अठारह सौ उनचास में लड़ा गया। ये गुजरात में लड़ा गया। तोपों का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया गया, इसीलिए इसे कहा गया तोपों की लड़ाई, तोपों की लड़ाई, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें सिख किस में हार गए और दिलीप सिंह और रानी जिंदा को विदेश भेज दिया पेंशन देकर, ठीक है, और कब्जा हो गया सिंध पर अंग्रेजों का। तो ये था हमारा पंजाब, जिसमें हमने दिलीप सिंह और आंग्ल सिख युद्धों को डिटेल में देखा। तो आपको बताना है वीडियो कैसी लगी, कमेंट में बताया करें वीडियो कैसी है, और साथ के साथ यदि अच्छी लगे तो उसे लाइक करते चलना, ठीक है, और हो सके तो अपने ग्रुप्स वगैरह में शेयर करना। और आपका काम रहेगा मेरी वीडियोस, जितनी प्रीवियस वीडियोस सभी को कंप्लीट करते रहना, नोट्स बनाते चलना, डिटेल में सभी को ख़त्म कर कर जितना भी प्रीवियस है उसे ख़त्म कर लेना और अभी से मेरे साथ तैयारी में लग जाना, ठीक है। बड़े अच्छे से डिटेल में जीएस को कवर करेंगे इसी तरीके से। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना अच्छे से रिवीजन करना। Thank you.